नमस्कार दोस्तों सावेत करते हूं आपके अपने चैनल अप्टे के स्ट्राइब में आशक और आपको हमारा आज को वीडियो अच्छा लगए है और आणे वाले वीडियो भी आपको पसंद आइए अगर आए तो चैनल को सिस्क्राइब वीडियो बिन्टो को दाओन ना तो आशा करूँ आपको ये पसंट आएगा तो चलिए देखते हैं तो दोस्तो फाइनली एपल ने लॉंच कर दी है उनकी वाउ सिरिस वर और टीन आईफोन यहां अँज हम अपना अपीनिन बताने वाले हैं जैसे हमने स्टाडी में बोला हँआ बात करने थे सबसे पहले वाउ सिरिस वर की तो यहां आपको नई डिजाइन देखना हैं पहले से बड़ी डिस्प्ले देखने हो मिलेगी सती सत यहां नया UI देखने हो मिलेगा और यहां आपको मिल रहा है Digital Crown with Haptics के साथ यहां आपको 2x faster performance मिल रही है यहां पर आपको पहले से 50% louder speaker मिलेगा और यहां पर आपको electric hard sensor मिल रहा है और यहां पर आपको ECG का app भी मिलेगा तो यहां आपको ECG का support मिल रहा है जो कि एक लाजवाब चीज़ है और यहां पर आपको sim proof मिल रहा है Bluetooth 5.0 मिल रहा है और यहां आपको मिल रही हो optical hard sensor तो यहां पर यह कुछ नए feature आये है और पहले से बड़ी display तो आपको थोड़ा ज़्यादा अच्छा मिलना वाला है और यहां बात करें कौन-कौन से variant में आप खरी सकते है तो यहां आपको aluminum और stainless steel वाला variant मिलेगा यहां बात करें color की तो aluminum में आपको space gray, silver और यहां black देखने हो मिलेगा वहां बात करें stillness steel की तो वहां आपको मिलेगा gold, polish black और यहां पर space black color आपको देखने हो मिलेगा बात करें pricing की तो यहां GPS variant के लिए आपको pay करने होंगे $399 और वही cellular variant के लिए आपको $499 पे करने होंगे जो की बहुत जादा है और यहां पर बात करें pre-order की तो यह 14 September याने कल से start हो जाएगा और 21 तारीक से बोल रहे हैं की availability भी हो जाएगी तो यहां पर कुछी चीज़े improvement हुई है थोड़ी बड़ी display मिल रही है ECG वाला हमारको option अच्छा लगा है और नई UI मिल रही है जो की बोल रहा है कि बहुत अच्छी है तो और यहां पहले से तो watch series 4 बहतर हुई है परंतो pricing जो है वो तो यहां रह नहीं दीजिए अब बात क design दी गई है और यहां पर आप जैसे अपनी screen पर देख सकते हैं यह कुछ खतरना color में आपको यह देखने को मिलेगा यहां बात करें तो यहां बात करें इसके future की तो यहां आपको 64 GB, 108 GB और 1356 GB की variant में देखने को मिलेगा यहां बात करें RAM की तो यहां भी खुला सा नहीं मिलेगी यहां बात करें आपको display की तो जो पहले ही बता चुके हैं 6.1 inch की आपको यहां Retina display मिलने वाली HD display है जी हां मतलब HD display है और यहां पर बात करें और क्या चीज मिल रहा है तो IP67 का आपको waterproof और वो सरीट चीज़े मिल रही है यहां एक चीज अच्छी लगी है कि A2L का आपको bio chip मिल रहा है तो यह bionic chip बहुत अच्छा हो और यह पहले से बहतर भी है यहां आपको 12 megapixel का single camera मिल रहा है f1.8 aperture के साथ और वहां ही front में बात करें तो यहां पर आपको मिल रहा है 7 megapixel का camera जो हम iPhone X में पहले ही देख चुके हैं तो यहां पर कोई front में ऐसा improvement नहीं हो ह वह ही बात करें इसकी face ID की तो face ID बोले जारी कि आपको पहले से बहतर और अच्छी देखने को मिलेगी बात करें और चीजे की तो यहां आपको NFC मिल रहा है Bluetooth 5.0 मिल रहा है LTE Advanced मिल रहा है यहां आपको जो battery life है वो डेड़ गंटे जादा बताई जारी 8 plus है तो यहां आपक का most affordable iPhone है Apple की तरह से तो पता नहीं मेरे लिए तो नहीं है पर अगर पीछले मुवा इससे देखा जाए तो यह वाला वेरियंट सेस्ता है बात करें अब iPhone XS और XS Max की जो की higher variants है और यहां पर आपको यह मिलेंगे 64 GB 256 GB और 512 GB variant के अंदर दोनों ही यहां पर color की बात करें तो क्या screen resolution मिल रहा है तो आप सभी जानते हैं कि यहां पहले ही leak हो चुके थे तो यहां आपको मिल रही है 5.8 इंच की Super Retina SD Display और वहां पर आपको मिल रही है 6.5 इंच की Super Retina SD Display यहां OLED आएगा जो एक सबको चल रहा था OLED तो OLED आ गया है इसके अंदर और यहां पर यह सपोर्ट क करते हैं तो यहां आपको dual SIM का support मिल रहा है जो कि एक positive चीज़ है यहां एक और चीज़ अच्छी लगी है कि यहां आपको मिल रहा है A2L Bionic Chip जो कि एक बहतर चीज़ और पहले से improved है यहां पर IP68 का certification मिल रहा है तो यहां आपका proof है यहां बात करें केमरा की तो थोड़ा बह मिल रहा है दोनों के अंदर ही और यहां पर इसा कुछ जादा नहीं है यहां वाइड एंगल की बात करें तो 1.5 1.8 aperture का मिलेगा वहीं बात करें टेली फोटो की तो वहां मिलेगा F2.8 aperture तो यहां पर केमरा में भी थोड़ा बहुत improvement हुआ है और friendly की बात करें तो आपको सेम 7 megapixel का camera मिल रहा है जो हम IR में भी देख चुके हैं और पहले वाले X series में भी देख चुके हैं तो यहां पर इसमें कोई improvement नहीं है यहां पर बात करें battery life की तो यहां बोला जाला है कि आपको 30 minutes जादा मिलेगी S में वही S Max के अंदर आपको मिलेगी 1.5 घंटे की जादा battery life अगर compare गया जाए iPhone X से तो यहां battery life थोड़ी improve हो गई है और overall यहां नया color देखना हो मिला है प्रोसेसर अच्छा है और यहां ज्यादा improvements नहीं है battery थोड़ी improve कर दी है परंदू यहां पर जो pricing है जैसा आप अपनी stream प पोड़ी के parts sell करने पड़ेंगे वो भी देखना होगा क्योंकि आने वाले time में हमार को news आजए कि किसी ने kidney sell कि किसी ने कुछ sell किया तो आप देखते हैं इंडिया में कून क्या sell करता है हमारा opinion है कि यहां पर Apple ने इस बार कोई अच्छा game नी खेला है यहां हमार को लगता ह रेंज में और अच्छे से अच्छा device लेकर आना पड़ेगा तो यहां पर ठीक ठाक है अब क्या कर सकते हैं अब Apple है और आपको अगर purchase करना है तो आप कर सकते हैं और अगर हमार सो कोई पूछेगा तो हम मनाई करेंगे क्योंकि इतना पेसा लगाने मतलब नहीं है एक iPhone X, S, Max और XR पे तो हमारी तरफ से medium हैं कोई ऐसा खास नहीं है बताईए आपकी क्या राही है आप क्या purchase करना चाहिए इसको अगर यह दो लाग तक भी जाता है तो क्या आप दो लाग वाला भी खरीदना पसंद करेंगी क्या तो बताईएगा जरूर से और क्या आपकी राय है मे आपका दो समय सारणा भारत माता की जयाए